Hey guys, welcome to our channel. My name is Afsar and you watching Technical Afsar YouTube channel. तो गाइस Instagram का New update आ ही चुका है न्यू सेटिंग के बारे में, जहां पर आपको Instagram new settings and privacy का ऑप्शन मिल चुका है। काफी ज्यादा कंफ्यूजन लोगों को हो रहा है, तो इसी के साथ साथ Instagram ने चोरी छुपके से एक अपडेट लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है quite mode. काफी सारे लोगों को नहीं पता है भाई quite mode को किस तरीके से इनेबल करना है, कैसे यूज करना है, किस तरीके से आपके अकाउंट के ऊपर शो करेगा, ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। बट यहाँ पर गर्म हथौड़ा है इसलिए मार दो, मतलब कि क्या बोलते हैं, गर्म लोहा है उसके ऊपर हथौड़ा मार दो, इसलिए आपका नक्शा बन जाएगा। इसलिए मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर यही बताऊंगा कि भाई किस तरीके से आप Instagram के ऊपर quite mode को इनेबल कर सकते हैं। एक्चुअल में quite mode किस काम में आता है पहले हम उसको जान लेते हैं, बट उससे पहले मैं सोच रहा हूं कि मैं आपको बता दूं कैसे quite mode को इनेबल करना है। इसके लिए देखो, इनेबल करने के लिए पहले मैं आपको इनेबल बताऊंगा, बाद में मैं आपको ये बताऊंगा कैसे इन्हें कैसे काम में आता है quite mode. तो सिंपली हम यहाँ पर अपने Instagram को ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर अभी हम quite mode को इनेबल करने के लिए जस्ट आपको अपने Instagram को ओपन करके यहाँ पर अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, then three line के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, बेसिकली आपको यही दिख रहा होगा, तो आपको जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। Then यहाँ पर अब आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा how you use Instagram, आप Instagram को कैसे यूज करना चाहते हैं, कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपको जस्ट नोटिफिकेशंस के ऊपर क्लिक करना है और अब आपको यहाँ पर एक न्यू ऑप्शन देखने को मिलेगा जो आपने अभी तक I think नहीं देखा होगा, जिसका नाम है quite mode temporarily pause notification. तो अब यहाँ पर जैसे आप quite mode के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन, जैसे कि आपको सेटअप का ऑप्शन मिलेगा, आपको अपने quite mode को सेटअप करना है। सेटअप आप कैसे करेंगे तो यहाँ पर जस्ट आपको इसको इनेबल करना है। आप इसको अगर इनेबल कर देंगे, नीचे जो आपका टाइम है वो 11 बजे से 7 बजे तक का रहेगा और वो आपका ऑफिस वर्क वाला ऑफिस वाला टाइम रहेगा, जिस टाइम में आप अपना ऑफिस जाते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, क्लास कहीं पर भी आप काम करने के लिए जाते हैं, सुबह दोपहर 11 से लेकर शाम के 7 बजे तक आपके Instagram के ऊपर आपको कोई भी notification नहीं दिया जाएगा। नीचे इसके लिए एक लाइन लिखा हुआ है, well mute notifications during quiet mode, your status and auto reply will be updated to in quiet mode during the time you choose. तो यहाँ पर जो भी आप टाइम चूज करेंगे, आपका जो ऑटो रिप्लाई वाला मोड है उसको इनेबल कर दिया जाएगा और आपका जो notification है उसको डिसेबल कर दिया जाएगा और आपके अकाउंट के ऊपर एक स्टेटस दिखा दिया जाएगा कि अभी आपका जो अकाउंट है वो in quite mode के अंदर है। इसलिए जो भी आपको मैसेज करेगा, जो भी आपसे बात करने की कोशिश करेगा, वो ऊपर ही समझ जाएगा कि अभी आप in quite mode के अंदर है, मतलब कि अभी आप Instagram को यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर नीचे आपको टर्न ऑन ऑटोमेटिकली का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं कि भाई ऑटोमेटिकली आपका quite mode कितने बजे से कितने बजे तक रहे। तो यहाँ पर सिंपली आपको, मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ शाम के टाइम में, इसलिए मैं आपको यहाँ पर पीएम के फॉर्मेट के अंदर सेट करके बता रहा हूँ। जैसे कि मैं 7 बजे मैंने अपना quite mode enable कर दिया पीएम में, तो यहाँ पर 2 मतलब कि सुबह के 7 बजे तक मेरा quite mode enable रहेगा और सात रात शाम के 7 से लेकर सुबह के 7 तक मुझे Instagram के ऊपर कोई भी अगर मैसेज करेगा तो उसको बता दिया जाएगा कि मैं भी quite mode के अंदर हूँ, मेरे प्रोफाइल के ऊपर भी शो कर दिया जाएगा कि मैं भी quite mode के ऊपर हूँ। अब वो कैसे करेंगे, उसके लिए जस्ट आप बैक करेंगे।
देन यहाँ पर बैक करने के बाद आप अपने प्रोफाइल के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो आपके नाम के नीचे अब in quite mode का एक ऑप्शन ऐड कर दिया जाएगा और यहाँ पर आपको आधा चांद लिखकर दे दिया जाएगा, भाई in quite mode ये है। तो इस तरीके से कोई भी अगर नया बंदा अब आपके अकाउंट के ऊपर अगर आएगा तो उसको पता चल जाएगा कि आप in quite mode के अंदर है। यहाँ पर देखो मैं क्लिक करता हूं तो ये बताएगा कि भाई quite mode is on till until 7 AM, मतलब कि 7 बजे तक सुबह तक मेरा quite mode enable है। नीचे लिखा हुआ है you can edit when quite mode starts and ends our turn it off in. तो यहाँ पर ये मेरे लिए ऑप्शन आ रहा है कि भाई मैं सेटिंग के अंदर जाकर इसको कर सकता हूँ इनेबल या डिसेबल। हो सकता है कि अभी Instagram ने इसको चोरी चुपके से लॉन्च किया है, ज्यादा लोगों तक ये अभी अपडेट नहीं गया है, कुछ सिलेक्टेड बीटा टेस्टर को मिला है, इसलिए ये बाकी लोगों के अकाउंट के ऊपर भी I think अभी शो नहीं करेगा। बट डेफिनेटली ये quite mode का ऑप्शन मैंने आपको बता दिया कैसे इसको इनेबल करना है, किस तरीके से काम में आएगा। चलो हम यहाँ पर एक काम करते हैं, मैसेज करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि मैसेज के अंदर हमको ये क्या बोलता है। जैसे मैंने मैसेज किया हेलो एंड सेंड किया तो यहाँ पर ये देखो <clears throat> नीचे बता रहा है Afsar Shah 60 was not notified about this message because they are in quiet mode. तो अभी अफसर शाह quite mode के अंदर है, उनको notification नहीं मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि मुझे किसी भी तरीके का कोई भी Instagram का notification नहीं दिया गया है। तो ये quite mode इस तरीके से काम में आता है। अगर आप चाहते हैं कि भाई भल कोई टाइम के अंदर आपको, <laughs> मैं एमीवे के जैसे मतलब ऐसे मैं क्यों बिहेव कर रहा हूँ मुझे नहीं पता, बट आप ऐसा अगर आप नहीं चाहते कि भाई किसी भी टाइम के अंदर आपको Instagram का notification आ जाए, काफी इरिटेट अगर होता है, तो उस टाइम में आप quite mode को इनेबल कर सकते हैं, जिसके बाद कोई भी अगर आपको मैसेज करेगा तो फिर आपका quite mode वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर इस तरीके से लोगों को दिख जाएगा। और मैसेज करने के बाद में वो वही वाला काम है कि भाई कोई भी अगर आपको मैसेज करता है तो समझ जाएगा कि आप quite mode के अंदर है तो आपको notification नहीं दिया जाएगा। सो होप करता हूं कि आपको समझ में आ चुका होगा और आपको पता चल चुका होगा कि भाई in quite mode किस तरीके से यूज करते हैं और in quite mode क्या है, सारी डिटेल मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दी। सो भाई आप कमेंट करके मुझे जरूर बताओ कि आप in quite mode Instagram use करेंगे या नहीं, और ये अपडेट आपको कैसा लगा इसके बारे में आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बता दो। सो होप करता हूँ कि आपको वीडियो बढ़िया लगी होगी। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। इसी तरीके के और अमेजिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से ऑन कर दो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.